Hello guys, welcome to my channel Speed Today. आज हम बात करने वाले हैं Hyundai की एक अपकमिंग माइक्रो एसयूवी के बारे में, जो कि है Hyundai Exter। ये एक माइक्रो कार है जो कि टाटा की पंच और मारुति सुजुकी इग्निस को राइवल करेगी। इस वीडियो में हम आपको इस कार के कुछ की फीचर्स, इसके इंजन ऑप्शंस, कलर ऑप्शंस और इसके एक्सपेक्टेड प्राइसेस के बारे में बताएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले इस कार की स्टाइलिंग और डिज़ाइन की तरफ देखें तो एक हैचबैक ही है जिसके अंदर हमें एसयूवी लाइक स्टांस देखने के लिए मिलता है, क्योंकि इसकी हाइट और ग्राउंड क्लियरेंस को इंक्रीज़ कर दिया गया है। बाकी इस कार की डायमेंशन की तरफ देखें तो वो अभी कंपनी के द्वारा रिवील नहीं करी गई है, लेकिन इसकी लेंथ एक्सपेक्ट करी जा रही है 3.8 मीटर और इसका ग्राउंड क्लियरेंस हो सकता है 185 mm। और अब इस कार के इंजन ऑप्शंस की तरफ देखें तो यहाँ पर हमें एक ही इंजन देखने के लिए मिलता है जो कि है 1.2 लीटर का नेचुरली एस्पिरेटेड पेट्रोल इंजन, जिसके अंदर हमें 83 PS की पावर और 114 एनएम का टॉर्क देखने के लिए मिलता है। इसके साथ हमें 5 स्पीड का मैनुअल गियर बॉक्स और एक 5 स्पीड का ऑटोमेटिक टाइप यानी कि एमटी ट्रांसमिशन देखने के लिए मिलता है। यही सेम इंजन हमें Hyundai की ग्रैंड आई टेन नियोस और ऑरा में भी देखने के लिए मिलता है। इस कार के अंदर हमें दो फ्यूल ऑप्शंस देखने के लिए मिलेंगे, पहला है पेट्रोल और दूसरा है सीएनजी, जिसके साथ हमें 5 स्पीड का मैनुअल गियर बॉक्स ही दिया जाएगा। सीएनजी टेक्नोलॉजी वही यूज़ करी जाएगी जो कि ग्रैंड आई टेन नियोस और ऑरा में भी देखने के लिए मिलती है। और अब इस कार के वेरिएंट्स की तरफ देखें तो यहाँ पर हमें 5 वेरिएंट्स देखने के लिए मिलते हैं, E X, S, S optional, S X and S X optional. बाकी इस कार के कलर ऑप्शंस की तरफ देखें तो यहाँ पर हमें 6 मोनोटोन कलर्स और 3 ड्यूअल टोन कलर्स देखने के लिए मिलते हैं। और इस कार के साथ हमें नए कलर्स भी देखने के लिए मिलेंगे जो कि Hyundai के लाइनअप में हमें पहली बार ही दिए जाएंगे, यानी कि ये कलर्स Hyundai की किसी भी कार में अभी तक इंट्रोड्यूस नहीं करे गए थे, ये एक्सटर में ही रिलीज़ करे जाएंगे। जैसे कि इसकी स्पाई पिक्चर्स में अभी हम एक ग्रीन कलर देख सकते हैं और एक खाकी कलर भी देख सकते हैं जो कि Hyundai की किसी भी कार में अभी तक नहीं आए हैं। और अब इस कार के कुछ की एक्सपेक्टेड फीचर्स की बात करें तो यहाँ पर हमें फ्लोटिंग टच स्क्रीन सिस्टम देखने के लिए मिल सकता है, जैसा कि हमें न्यू वरना में देखने के लिए मिला था। न्यूली डिज़ाइन ड्राइवर डिस्प्ले, यानी कि इसके अंदर हमें नया ड्राइवर डिस्प्ले देखने के लिए मिलेगा। इसके साथ ही हमें यहाँ पर wireless charger, air purifier, sunroof और new connected car tech features भी देखने के लिए मिल सकते हैं। और बाकी इस कार के एक्सटीरियर फीचर्स की बात करें तो इसकी स्पाई इमेजेस से हम कुछ फीचर्स देख सकते हैं, जैसे कि L E D D R Ls, L E D projector headlamps, front bumper के ऊपर silver skid plate, side profile में हमें क्लैडिंग देखने के लिए मिलती है, जिसके साथ यहाँ पर ड्यूअल टोन एलॉय व्हील्स भी दिए गए हैं जो कि 16 इंचेस के हो सकते हैं। ऊपर की तरफ में हमें रूफ रेल्स भी देखने के लिए मिलती है। बाकी रियर में भी हमें बम्पर पे वही फिनिश देखने के लिए मिलती है और ऊपर की तरफ में हमें एलईडी टेल लाइट्स भी दी गई हैं। और इस कार के एक्सपेक्टेड प्राइसेस की तरफ देखें तो वो हो सकते हैं 6 लाख रुपीस से, जो कि बेस मॉडल का प्राइस होगा, और टॉप मॉडल के लिए वो जा सकते हैं 10 लाख रुपीस। आज की वीडियो में बस इतना ही। चैनल को सब्सक्राइब करो और वीडियो को भी लाइक करें। मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ नया लेकर, तब तक के लिए बाय।